29 मई 2025 तक कुंभ राशि में शनिदेव गोचर करने वाले हैं। अब वो देख लेते हैं कि कैसा रहता है। 29 मई 2025 तक कुंभ राशि वाला लोग के लिए कैसा गोचर रहने वाला है वो देख ले रहे हैं। हम्म, शनिदेव दशम भाव में स्वराशि हैं, यानी कि जितना भी वृष लगन या वृष राशि का लोग है, जितना भी लोग का वृषभ राशि है, चंद्र राशि वृषभ है, एक तो वृषभ राशि चंद्र है, पहले ही बोल देते हैं, मतलब अच्छा लगता है क्योंकि राशि में चंद्रदेव उच्च का होते हैं, तो चंद्रदेव उच्च का होते हैं तो इस टाइप का जितना भी आदमी होता है ये लोग को टेंशन बहुत कम होता है, बहुत फ्री रहता है, अनलेस चतुर्थेश बहुत ख़राब ना हो जाए, कुछ एक एक अपवाद होता है, लेकिन जनरली हंसमुख स्वभाव होता है, बहुत मस्त मौला टाइप का आदमी होता है। मतलब ये आदमी जितना भी अभी तक देखे हैं लोग का कंसल्टेंसी हम किए हैं, सबसे मस्त मौला हमको यही लोग लगता है। मतलब चंद्रमा उच्च का है, बोलना पसंद कर रहा है, घूमना फिरना टहलना, इस टाइप का लोग बहुत ज़्यादा पसंद करता है। अब एक्चुअली देख ले रहे हैं होने क्या वाला है, शनिदेव का प्रभाव क्या होने वाला है। बेसिकली यहाँ प्रभाव ही देखने के लिए आप आए। प्रभाव यहाँ पे यही होने वाला है कि जितना भी लोग अभी हायर लर्निंग लेना चाह रहा है वो लोग के लिए टाइम पीरियड बहुत अच्छा होने वाला है, क्योंकि हायर लर्निंग का घर, हायर लर्निंग का मालिक अपना करियर ओरिएंटेड काम में दशमेश घर में जाने के कारण होने क्या वाला है कि कार्य क्षेत्र में भाग्य का पूरा साथ मिलने वाला है। कुछ लोग जो फादर से के साथ मिल के काम कर रहे हैं, जितना भी लोग का वृषभ राशि है, जितना भी लोग का अभी आपको बॉसेस का बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलने वाला है, यानी कि आप जहाँ भी वर्क प्लेस में काम कर रहे हैं वहाँ हो सकता है कि बॉस का आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलने वाला है, बॉस से बहुत अच्छा अभी बनेगा। एक टाइम पीरियड चल रहा है कि बॉस से बहुत अच्छा आपको सपोर्ट प्राप्त होने वाला है। अगर आप हायर लर्निंग या आप कोई प्रोफेसर का वर्क कर रहे हैं या आप कहीं पे प्रोफेसर हैं तो आपके लिए भी टाइम पीरियड बहुत अच्छा होने वाला है। अगर आप कोई रिलीजन रिलीजियस प्लेसेस पे काम कर रहे हैं, कोई मंदिर मस्जिद उस टाइप का जगह पे काम कर रहे हैं, रिलीजियस प्लेसेस पे अगर आप काम कर रहे हैं तो भी टाइम पीरियड आपके लिए बहुत अच्छा होने वाला है। जितना भी लोग हायर लर्निंग में हैं, जितना भी लोग टीचिंग अभी कर रहे हैं, टीचिंग हायर हायर कॉलेज में सीनियर सेकेंडरी प्लस ट्वेल्व के बाद वाला जितना भी लोग है जो बेसिकली ग्रेजुएशन लेवल का डिग्री में लेने का टाइम है, अभी ग्रेजुएशन का डिग्री में पढ़ा रहे हैं, उन लोग के लिए भी टाइम पीरियड बहुत अच्छा चलने वाला है। स्टूडेंट्स के लिए देख ले रहे हैं टाइम पीरियड कैसा रहने वाला है। स्टूडेंट्स के लिए टाइम पीरियड अभी बहुत अच्छा होने वाला है। हायर लर्निंग अभी जितना भी वृषभ लगन का स्टूडेंट है, हायर लर्निंग के लिए बहुत अच्छा टाइम पीरियड है।
अभी वैसे भी जितना भी वृषभ लगन का व्यक्ति अभी है, उन लोगों का टाइम पीरियड करियर को लेके बहुत अच्छा चल रहा है, क्योंकि दसवें अपना राशि में चल रहा है तो इससे कार्य क्षेत्र में बुलंदी प्राप्त होगा ही होगा, कार्य क्षेत्र में भाग्य का साथ होगा ही होगा। प्रॉब्लम क्या है कि यहाँ से शनिदेव का नीच दृष्टि पड़ रहा है। बारहवां घर होता है सैया सुख, बारहवां घर होता है बेड प्लेजर्स, बारहवां घर होता है नींद। यहाँ पे होने के कारण क्या होगा, इन सब चीज़ में व्यक्ति मार खाने लगेगा। एक्चुअली यहाँ पे नीच दृष्टि देखने के कारण सबसे पहले हो क्या जाएगा कि आपका नींद डिस्टर्ब हो जाएगा, जो आपका स्लीप है, स्लीप मेष लगन वाला लोग का भी हेल्थ डिस्टर्ब हो रहा है, मतलब करियर के कारण, और वृषभ लगन का जितना भी लोग है, ये लोग का स्लीप डिस्टर्ब हो रहा है, ये लोग का भी सोने में दिक्कत हो रहा है, करियर का प्रेशर इतना ज़्यादा है या कार्य इतना ज़्यादा करना पड़ रहा है, या अभी कह सकते हैं कि अभी जिस एवज का आप कार्य कर रहे हैं आपको मन वांछित फल का प्राप्ति नहीं हो रहा है। समय का इंतजार करें, आगे आपका इच्छा अवश्य पूरा होगा। क्योंकि यहाँ पे एक्चुअली नीच दृष्टि के देखने के कारण हो क्या रहा है कि व्यक्ति का अभी जितना भी वृषभ लगन का लोग है वो लोग इस चीज़ को महसूस कर रहा होगा कि अभी उन लोग को मन लायक फल का प्राप्ति हो नहीं रहा है, और उन लोग को अभी नींद भी अच्छा नहीं आ रहा है, और मतलब चिंता भी कुछ कुछ हो रहा होगा कि मतलब मेरा अभी काम जितना हमको एफर्ट चाहिए, जितना हमको हायर लर्निंग में जितना भी हमको और एनर्जी लगाना है, जितना हमको काम करना है, उस टाइप का एनर्जी का अभी फील नहीं आ रहा होगा। हमको जितना पैसा, हम जितना काम कर रहे हैं वर्क प्लेस पे, हमको उस टाइप का पैसा नहीं मिल रहा है, इस टाइप का फील, मतलब इस टाइप का फील नहीं आ रहा होगा। अब एक्चुअली यहाँ से देख ले रहे हैं, यहाँ से एक्चुअली इनका दृष्टि पड़ने वाला है सुख भाव पे शत्रु राशि दृष्टि पड़ने वाला है। तो एक्चुअली घर के अंदर वाद विवाद होना लाजमी है। एक्चुअली यहाँ पे अभी का टाइम पीरियड ऐसे तो वैसे भी आप लोगों को टेंशन बहुत कम ही होता है, लेकिन एक्चुअली टाइम पीरियड अभी ऐसा चल रहा है, यहाँ पे चलने के कारण क्या होगा कि शनि भगवान यहाँ से शत्रु दृष्टि को देख रहे हैं, यानी कि ये आपका कम कंफर्ट्स है, सुख भाव है, यानी कंफर्ट जोन है, मतलब बेसिकली घर के अंदर व्यक्ति आराम से ही रहता है। तो एक्चुअली यहाँ पे होने के कारण क्या होगा, दृष्टि शत्रु दृष्टि से देखने के कारण क्या होगा, आपका वर्क के कारण, काम के कारण आपका जो स्लीप है, करियर आपका अच्छा रहने वाला है। करियर अभी जब तक शनिदेव गोचर करेंगे कुंभ राशि में, करियर अच्छा रहने वाला है, लेकिन नींद में, और जो बेसिकली बोल सकते हैं कि कुछ लोग जिनका बायां आंख कमजोर है, यानी कि लेफ्ट आई, स्पेसिफिकली बोले लेफ्ट आई, लेफ्ट आई कुछ लोग का जिनका वीक पड़ा हुआ है, उन लोग के लिए भी मतलब अभी टाइम थोड़ा सा अपना लेफ्ट आई का केयर करके रखे, क्योंकि हो सकता है कि कुछ लेफ्ट आई पे प्रभाव पड़ना लाजमी पड़ गया होगा। और दूसरा चीज़, माता के लिए अभी थोड़ा सा टाइम खराब चल रहा है, क्योंकि यहाँ पे शत्रु दृष्टि पड़ रहा है। एक तो आपका मानसिक शांति वैसे ही कार्य क्षेत्र के कारण मतलब कमजोर होने वाला है, और दूसरा चीज़ माता अन को घर में वाद विवाद हो सकता है। माता के विवाह स्थान, माता को आप, आपके पिता से हो सकता है कि वाद विवाद हो सकता है, क्योंकि माता के लिए ये घर हो जाएगा, छठा घर का स्वामी सातवां घर में चला गया, तो एक तरह से पिता से वाद विवाद होगा आपकी माता को। और दूसरा चीज़ और देख ले रहे हैं और क्या होगा, यहाँ से शनिदेव का दृष्टि दसम दृष्टि जाएगा व्यापार का घर में, ये चीज़ अच्छा है। यहाँ हालांकि मंगल देव का शत्रु राशि है, लेकिन फिर भी यहाँ से शनिदेव सातवां घर को देख के आपको व्या, क्योंकि वृषभ लगन में जितना भी लोग वृष राशि होता है या वृषभ लगन का होता है, शनिदेव सबसे ज़्यादा कारक ग्रह होते हैं। यानी कि यहाँ पे शनिदेव बाध्य हो जाते हैं अच्छा फल देने के लिए, मतलब बहुत ही एक मतलब उनका जो सबसे शुभ फल है केवल वही प्राप्त होता है वृषभ लगन का व्यक्ति में। वृषभ लगन वाला व्यक्ति को जनरली भी साढ़े सात ही उतना ज़्यादा प्रभावित नहीं करता है अगर वो नीच नहीं चल रहे हो शनिदेव गोचर में तो। ये तो अभी शनिदेव का जो यहाँ गोचर चलने वाला है, यहाँ से आज जो आपका विवाह स्थान की ओर जो दृष्टि कर रहे हैं, ये बहुत अच्छा टाइम होने वाला है। पत्नी के साथ हो सकता है, अपना जीवन साथी के साथ आप कोई भी धार्मिक यात्रा, कोई भी धार्मिक स्थल आप घूम सकते हैं। और दूसरा चीज़ और देख लेते क्या हो रहा है, जितना भी लोग अभी बिजनेस कर रहे हैं उनको लक का पूरा सपोर्ट मिलने वाला है। अभी फादर का आपका करियर में बहुत ज़्यादा विशेष योगदान होने वाला है, क्योंकि नौमेश पिता का घर है, वो एक तरह से दसवां घर में जाना कह सकते हैं कि आपका जो फादर होंगे या जो आपके पिता होंगे या पिता तुल्य व्यक्ति हो गए, जैसे कि बॉसेज हो गए, उन लोग का आपका करियर में बहुत बड़ा योगदान होने वाला है। अभी आपको जो भी काम कर रहे हैं अभी नोटिस किया जरूर जाएगा। हो सकता है कि अभी आपको मनवांछित फल का प्राप्ति नहीं हो रहा हो, लेकिन अभी आपका जो मतलब जो कार्य क्षेत्र में जो भी आप कार्य कर रहे हैं आपके बॉसेस उसको नोट जरूर करेंगे। और आगे जाके जब समय फिर जब राशि परिवर्तन शनिदेव मीन राशि में जाएंगे तब आपको आप ही जो आपका किया हुआ कार्य क्षेत्र में किया हुआ जो मेहनत है इसका पूरा पूरा लाभ मिलेगा, इसमें शत प्रतिशत है। चलिए अब वृष राशि वाला लोग के लिए समाप्त हुआ राशिफल। Hello hello.